हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी लोग? मैं हूं आपके साथ में आपका दोस्त राहुल। इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताने वाला हूं कि आप कैसे अपने मोबाइल में काइनमास्टर एप्लीकेशन की मदद से शानदार video editing कर सकते हैं। इस वीडियो के अंदर कंप्लीट ए टू जेड मैं आपको video editing की जानकारी देने वाला हूं और कैसे video editing आप प्रोफेशनल तरीके से कर सकते हैं ये भी आपको इस वीडियो के अंदर मैं बताऊंगा। तो वीडियो का एक भी पार्ट आप स्किप मत करना। चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब का बटन प्रेस कर दीजिएगा और इस वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी मत भूलना। सबसे पहले मैं अब आपको अपने मोबाइल स्क्रीन पर लेकर चलता हूं। उसके लिए सबसे पहले आपको करना क्या होगा, प्ले स्टोर से काइनमास्टर एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लेना है। मेरे फोन में पहले से ऑलरेडी डाउनलोड है, मैं उसके ऊपर ओपन करता हूं एप्लीकेशन को, काइनमास्टर को ओपन करता हूं और आपको मोबाइल स्क्रीन की मदद से आपको समझाता हूं।
तो ये मैंने मेरे मोबाइल के अंदर काइनमास्टर एप्लीकेशन को ओपन कर लिया और कुछ इस तरह का इंटरफेस ओपन हुआ है। आप देख सकते हैं कुछ फंक्शंस राइट साइड में भी है तो कुछ लेफ्ट साइड में भी है। आपको करना क्या है, सबसे पहले आपको मीडिया के ऊपर जो हाईलाइट हो रखा है राइट साइड में उसके ऊपर क्लिक करना है और अपने फ़ोन में कोई भी जो वीडियो है जिसको आप एडिट करना चाहते हैं वो यहाँ पर ले लेनी है। जैसे कि मैं एक वीडियो यहाँ पर ले लेता हूँ, मैंने ये वीडियो यहाँ पर ले ली है। अब मैं क्या करता हूँ, सबसे पहले इसका ऑडियो एक तो डाउन कर देता हूँ ताकि आप लोगों को दो दो आवाज़ नहीं आए, ताकि वीडियो की भी आवाज़ आएगी और मेरी आवाज़ आएगी और आप समझ नहीं पाएंगे। तो ये वीडियो मैंने ले लिया है और हम इस वीडियो को एडिट करने वाले हैं। अब सबसे पहले आपके साइड में राइट साइड में भी लेफ्ट साइड में भी फंक्शन है, तो स्टार्टिंग से समझते हैं। अब मान लीजिए ये मेरा वीडियो है, ये मेरा यहाँ से वीडियो शुरू हो रहा है और मैं चाहता हूँ इसको यहीं से ही शुरू करूँ, यहीं से ही लेना है। तो इसके अंदर सबसे पहले मैं आपको बताऊँगा कट कैसे लगाना है। आपको इसी लेयर के ऊपर क्लिक करना है। लेयर अब येलो कलर की हो चुकी है। जैसे आपने इसके ऊपर क्लिक किया है, ऊपर आपके पास में ऑप्शंस आ गए हैं रिप्लेस, ट्रिम, स्प्लिट, स्प्लिट, स्लिप। तो यहाँ पर ट्रिम करना है आपको और जो फर्स्ट वाला है लेफ्ट, लेफ्ट साइड से देखो ये ट्रिम हो गया है, ऑटोमेटिक ट्रिम हो गया है और यहाँ से ही ये अब शुरू होगा वीडियो। तो ये सबसे अच्छा शॉर्ट फंक्शन है यूज़ करने का। तो ये अब इसके ऊपर मैं वापस से क्लिक करूँगा, कुछ और फंक्शन से उसको समझते हैं। मिक्सर के अंदर जाएंगे, हम आवाज़ को कम ज़्यादा कर सकते हैं, यहाँ से बढ़ा सकते हैं, यहाँ से मैंने एकदम डाउन कर दी है। मिक्स कर सकते हैं आप ऑडियो। इसके बाद में स्पीड, आप वीडियो की स्पीड तय कर सकते हैं कितनी स्पीड में आपका वीडियो चलेगा। इसको नॉर्मली ही रहने दीजिएगा। पैन एंड जूम जो ऑप्शन है, इससे क्या होता है मैं आपको बताता हूँ। ये वीडियो है, अब इसको मैंने दोनों हाथ से पकड़ के इसको जूम कर दिया है, ये वीडियो जूम हो गया है मेरा। इसको डाउन कर सकता हूँ मैं कितना रखना है। और ये जो साइड में आपको बराबर का ऑप्शन दिख रहा है एंड पोजीशन, तो एंड में तो ये इक्वल रहे इसलिए आपको यहाँ पर भी क्लिक करना है, तो दोनों इक्वल रहेगा और बैक कर देना है। तो ये पैन एंड जूम का आपका फंक्शन हो गया है। रोटेट आप कर सकते हैं वीडियो को, फिल्टर आप लगा सकते हैं, फिल्टर के ऊपर जाएंगे कुछ इफेक्ट हैं जो आप इसको इफेक्ट यूज़ में ले सकते हैं। जैसे कि आप मोबाइल फ़ोटो एडिटिंग करते हैं तो उसके अंदर इफेक्ट काम आता है, ऐसे वीडियो के अंदर इफेक्ट्स हैं। अब इसके बाद में आता है एडजस्टमेंट। एडजस्टमेंट आप कर सकते हैं, ब्राइटनेस बढ़ा सकते हैं। क्लिक ग्राफिक्स क्या होते हैं वो मैं आपको बताता हूँ।
इसी लेयर के ऊपर आपको क्लिक करके रखना है और क्लिप ग्राफिक के ऊपर आप जैसे ही जाएंगे तो आप यहाँ से कुछ ग्राफिक्स भी यूज़ ले सकते हैं। आ, मैं चाहता हूँ कि मेरा वीडियो कुछ इस तरह से ओपन हो। यहाँ पर कुछ ग्राफिक्स ऑलरेडी दे रखे हैं, देखिए आप स्टार स्टार आ चुके हैं। अब आ, और भी कई तरह के ग्राफिक हैं। फिलिंग मैंने, मैं चाहता हूँ कि इस तरह का कुछ ग्राफिक्स आए, तो ये कुछ ग्राफिक्स है जो आप यूज़ में ले सकते हैं। कुछ डाउनलोड भी कर सकते हैं। साइड में आपको यहाँ पर एक बॉक्स नज़र आ रहा है, यहाँ पर क्लिक करके आप यहाँ से और ग्राफिक्स भी ले सकते हैं। इसके अलावा आता है वॉल्यूम, आप एडजस्ट कर सकते हैं और ये कुछ ऑप्शंस और हैं। तो यहाँ पर इस तरह की जो बेसिक नीड होती है, बेसिक video editing की नीड होती है, वो मीडिया से होती है। एक मेन लेयर आपकी बन गई है। साइड में आपको लेयर का ऑप्शन आ रहा है। अब इस लेयर का काम क्या होता है? लेयर का काम होता है आप कोई फ़ोटो ऐड करना चाहते हैं, बीच में कुछ अदर ऐड करना है, टेक्स्ट ऐड करना है। देखो आपको यहाँ पर कितने सारे फंक्शन नजर आ रहे हैं, media effect, sticker, text, hand writing, ये सब कुछ मैं आपको समझाऊंगा। उससे पहले मैं आपको बताता हूँ वीडियो को। यदि आप मान लीजिए ये दस सेकंड का वीडियो हो गया है और मैं चाहता हूँ यहाँ पे मैं इसमें कट लगाऊँ, मेरे को आगे का पार्ट नहीं चाहिए बीच का, तो आपको यहाँ पे ही एक कट लगा देना है। देखो ये स्प्लिट का ऑप्शन आ रहा है, यहाँ पर कट लग चुका है एक। मेरे को इतना वीडियो नहीं लेना है तो यहाँ पर वापस से मैं इसको कट लगा दूंगा और बीच के वीडियो को मैं चाहूँ तो डिलीट कर सकता हूँ। डिलीट मैंने कर दिया है। तो यहाँ से आप बीच का वीडियो भी कट कर सकते हैं और चाहे तो आप इसको अंडू भी कर सकते हैं। तो ये लेफ्ट साइड में ऑप्शन है अंडू का, ये वापस अंडू हो गया है, देख लिए आप, अंडू वापस वीडियो आ चुका है। तो ये भी आप यहाँ से कर सकते हैं। तो ये मीडिया में ओवरऑल काम होता है जो कि आपके बेसिक काम में आता है। अब बात करते हैं लेयर की। लेयर के अंदर मीडिया, सबसे पहले मैं आपको समझाता हूँ मीडिया का रोल इसके अंदर क्या है। मीडिया के अंदर आप जाएंगे, आपके फ़ोन में से कोई भी आप फ़ोटो लेना चाहते हैं, कुछ बीच में ऐड करना चाहते हैं। मान लीजिए मैंने ये फ़ोटो ली है, अब इस फोटो को मैं यहाँ पर एडजस्ट करना चाहता हूँ तो एडजस्ट कर सकता हूँ। यहाँ से आप इसको स्क्रॉल करना है आपको, यहाँ से ऊपर रोटेट भी आप इसको कर सकते हैं जैसा लगाना चाहते हैं। मान लीजिए मैंने यहाँ पर इसको छोटा करके लगाया है तो आप यहाँ पर इसको लगा सकते हैं। फुल करना है आपको तो फुल भी आप इसको कर सकते हैं। अब जैसे आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे फ़ोटो के ऊपर तो आपको वापस से कुछ ऑप्शंस आपके राइट हैंड साइड में नज़र आएंगे, जैसा कि रिप्लेस, वही ट्रिम और स्क्रीन और नीचे कुछ फंक्शंस है, इनको भी हम समझते हैं। देखो सबसे पहले क्या है, रिप्लेस आपको करना नहीं है क्योंकि रिप्लेस का मतलब होता है कोई दूसरी फ़ोटो इस जगह लगानी है तो वो रिप्लेस आप कर लेंगे। ट्रिम आपको काटना है, अगर इस लेयर को कुछ कट लगाना है तो वो कट भी लगा सकते हैं। और आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पे जूम किया है, आप इसको पकड़ के यहाँ से ड्यूरेशन भी इसकी बढ़ा घटा सकते हैं। जैसे चार सेकंड है, पाँच सेकंड, कितनी सेकंड ये फ़ोटो रहे ये भी आप यहाँ से लगा सकते हैं। मैं चाहता हूँ इसको ये थोड़ा देर तक चले तो मैंने इसको यहाँ पे और खींच दिया है आगे।
तो यहाँ से अब आप इन एनिमेशन से मैं आपको समझाता हूँ कि इन एनिमेशन क्या है। इन एनिमेशन है कि ये फ़ोटो जैसे आप शुरू करेंगे तो ये किस तरह से एनिमेशन में आए, तो कुछ है, ये देखिए आप फेड होके आ रही है, ये पॉप में पॉप होके आ रही है, स्लाइड राइट से आए कि राइट से आए तो राइट से आएगी, लेफ्ट से चाहते हैं आप लेफ्ट से आएगी। तो कुछ ये इन एनिमेशन है कि ये फ़ोटो आए कैसे आपकी वीडियो के अंदर। ओवरऑल एनिमेशन होता है कि ये पूरे वीडियो के अंदर ही दिखती रहे, तो कुछ एनिमेशन आप देना चाहते हैं कि ब्लिंक करे पूरे वीडियो के अंदर, तो इसको मैं नोन कर देता हूँ कि मैं पूरे वीडियो में नहीं चाहता हूँ अभी। आउट एनिमेशन की फ़ोटो जब जाए, यहाँ पे ये फ़ोटो जाएगी 21 सेकंड बाद, तो ये कैसे जाए, मैं चाहता हूँ कि ये फेड होके जाए, तो ये फेड होके जाएगी। अब देखिए मैं प्ले करके आपको दिखाता हूँ, ये फेड होके गई है। देखिए फ़ोटो, अगर मैं ये एनिमेशन नहीं लगाता तो ये फ़ोटो एकदम से कट होके जाती। ये आप देखिए ये एकदम से कट होके गई है। तो ये इसका यहाँ पर रोल होता है। अब क्रॉपिंग, आप इसको क्रॉप कर सकते हैं, फ़ोटो को क्रॉप करना चाहते हैं तो क्रॉप भी कर सकते हैं। फिल्टर इसके अंदर यूज़ ले सकते हैं, रोटेट कर सकते हैं। क्रोमा की, ये मैं आपको समझाऊंगा क्रोमा कैसे काटते हैं। अधिकतर जो क्वेरी होती है वो क्रोमा की की ही होती है कि क्रोमा काटना बताइए आप काइनमास्टर के अंदर क्रोमा कैसे काट सकते हैं, वो भी मैं आपको डिटेल में बताने वाला हूँ। तो अभी जो लेयर का मेन है मीडिया पार्ट, वो मैंने आपको समझा दिया इसका रोल क्या होता है। आप बीच में फ़ोटो के कोई भी लेयर ऐड कर सकते हैं। अब मैं आपको बताता हूँ टेक्स्ट कैसे लगाना है। टेक्स्ट के ऊपर आपको क्लिक करना है। टेक्स्ट में मैंने लिख दिया है हेलो, मैं लिखता हूँ हेलो, मैंने लिख दिया है यहाँ से। अब ये जो टेक्स्ट है इसको मैं बड़ा छोटा कर सकता हूँ। अब यहाँ पर टेक्स्ट पे जैसे ही मैं क्लिक करूँगा, टेक्स्ट वाली लेयर पे देखिए नीचे एक लेयर ऑलरेडी बन चुकी है। हेलो के ऊपर जैसे ही मैंने क्लिक किया है, अब यहाँ पर ऑप्शन आ रहा है एडिट फ़ॉन्ट, ट्रिम, और नीचे वही बहुत सारे ऑप्शन आ रहे हैं जो मैंने पहले समझाए थे आपको, animation, overall, out animation, colour, alpha, rotate, ये भी मैं आपको बताऊंगा। तो सबसे पहले मैं आपको बताता हूं कि फ़ॉन्ट का काम क्या होता है। बीच में फ़ॉन्ट का ऑप्शन आ रहा है, आप यहाँ से फ़ॉन्ट सेलेक्ट कर सकते हैं कौन से फ़ॉन्ट में आप इसको दिखाना चाहते हैं। मैं बेसिकली रोबोट बोल्ड यूज़ में लेता हूँ। अभी बोल्ड हो गया है, अभी वाइट कलर में है, मैं चाहता हूँ उसका कलर चेंज हो, तो नीचे आप यहाँ से आएंगे, कलर आप यहाँ से बदल सकते हैं। मैं चाहता हूँ रेड कलर में ये शो हो, तो ये रेड कलर में शो हो रहा है। अब करना क्या है, आप चाहते हैं कि ये भी एनिमेशन से आए, फेड होके आए, यहाँ पर फेड होके आ जाएगा, राइट साइड से आए राइट साइड से आ जाएगा। आप चाहे जैसा यहाँ पर एनिमेशन यूज़ में ले सकते हैं। इसके अलावा फ़ॉन्ट के अंदर काम क्या रहता है मेन, आप चाहते हैं फ़ॉन्ट कुछ अलग तरीके से दिखे तो आउटर लाइन आप इसके अंदर डाल सकते हैं। देखिए आउटर लाइन ब्लैक कलर की डल चुकी है, यहाँ से कलर सेलेक्ट कर सकते हैं आप, और इसका जो है ये, ये भी सेट, सेट वेट भी सेट कर सकते हैं कि मोटा दिखे पतला दिखे, तो ये यहाँ से आप इसको अप डाउन कर सकते हैं। शेडो आप डाल सकते हैं, ग्लो डाल सकते हैं, बैकग्राउंड कलर भी डाल सकते हैं। तो ये कुछ ऑप्शंस टेक्स्ट के अंदर आपको देखने को मिल जाते हैं। तो मेन जो बेसिक काम होता है वो इस तरह का होता है। अब हैंड राइटिंग का क्या काम है वो मैं आपको बताता हूँ। हैंड राइटिंग के ऊपर जैसे आप क्लिक करेंगे तो कुछ इस तरह का ऑप्शंस नज़र आ जाएगा। यहाँ पर एक तीर सा दिख रहा है आपको, आप चाहते हैं कि आप कौन सा, जैसे आपको एरो लगाना है तो एरो के ऊपर मैंने क्लिक कर लिया है। अब जो यहाँ से नीचे के कुछ ऑप्शंस नज़र आ रहे हैं, रेड कलर में, रेड कलर का रहेगा, ये नीचे अप डाउन है कि आप मोटा पतला किस तरह से लेना चाहते हैं। अब मान लीजिए मैंने यहाँ पे एरो लगा दिया है, ये तो ये एरो आ गया है, इसको मैं सेट भी कर सकता हूँ एरो को कि कहाँ दिखाना है, इसको रोटेट कर सकता हूँ चारों तरफ कहाँ पे मेरे को लगाना है। तो ये सब मैं यहाँ से हैंड राइटिंग की मदद से कर सकता हूँ। आपको मान लीजिए बॉक्स लेना है तो यहाँ पर जाइए, आप बॉक्स पे क्लिक कर लीजिएगा, बॉक्स आप यहाँ पे बना सकते हैं, कुछ बॉक्स आपको लेना है बॉक्स बन जाएगा। तो इस तरह की चीज़ें ले सकते हैं। और कुछ चीज़ आपको डिलीट करनी है वो कैसे करेंगे आप, आ, आपको हैंड राइटिंग के ऊपर क्लिक करना है, डिलीट का ऑप्शन राइट साइड में आपको दिखेगा। हेलो जो टेक्स्ट लिखा है ये लेयर डिलीट करनी है, डिलीट का ऑप्शन आपको यहाँ से दिखेगा, तो आप यहाँ से डिलीट भी कर सकते हैं और ये आपकी लेयर भी बनती जाएगी। अब आपका काम क्या है कि यहाँ से आपको बैकग्राउंड म्यूजिक भी लगाना है, तो यहाँ पर आपको ऑडियो का ऑप्शन नज़र आ रहा है, यहाँ से आप बैकग्राउंड म्यूजिक लगा सकते हैं। ये कुछ फ़ोन में मेरे म्यूजिक है, जैसे मैं ऐड करूँ इसको तो यहाँ पर ये ये ऐड हो जाएगा। तो इस तरह से यहाँ पर म्यूज़िक भी आप ऐड कर सकते हैं। रिकॉर्डिंग करके आप यहाँ से वॉइस भी रिकॉर्ड कर सकते हैं रिकॉर्डिंग की मदद से। तो ये तीन चार जो फंक्शन है ये इनकी मदद से आप प्रोफेशनल video editing कर सकते हैं। अब मेन बात आती है कि क्रोमा कैसे काटा जाए। क्रोमा काटने के लिए मैं आपको बताता हूँ, आगे ऐड कर लेता हूँ मैं यहाँ पर इस वीडियो के आगे ऐड करके आपको क्रोमा की भी काटना बताता हूँ। सबसे पहले आपको वीडियो जो अपना है बेस्ट क्रोमा की के लिए आपको ग्रीन स्क्रीन पर ही शूट करना है। मैंने ऑलरेडी शूट कर रखा है, आपको दिखाता हूँ। यहाँ पर सबसे पहले आपको करना क्या है, मीडिया के ऊपर जाना है। कोई भी बैकग्राउंड जो आप रखना चाहते हैं पीछे अपने, वो आपको सेलेक्ट कर लेना है। तो अभी के लिए मैं इमेज एसेट्स में से ही ले लेता हूँ। ये लाइट ब्लैक कलर का मैंने ले लिया है, इसको क्रॉस किया है, तो ये लाइट ब्लैक कलर का जो है यहाँ पर ले लिया है। अब इसके अलावा यहाँ पर लेयर में जाना पड़ेगा आपको। लेयर के ऊपर जैसे ही आप जाएंगे, अपना जो ग्रीन स्क्रीन का वीडियो रिकॉर्ड करा हुआ है उसके ऊपर जाना है। जैसे मैंने ऑलरेडी ये वीडियो ले रखा है, ये मैंने यहाँ पर ओपन कर लिया है। इसको मैं छोटा बड़ा कर सकता हूँ। उससे पहले मैं आपको बताता हूँ कि आपको क्रोमा काटना कैसे है। आप जैसे ही ग्रीन स्क्रीन वाली लेयर के ऊपर क्लिक करेंगे, नीचे आप जाएंगे, कुछ ऑप्शंस आपको नज़र आते हैं। तो यहाँ पर आपको क्रॉपिंग के नीचे जाएंगे, थोड़ा और नीचे जाएंगे तो आपको यहाँ पर क्रोमा नज़र आ रहा है ऑप्शन, क्रोमा की एडजस्टमेंट के नीचे है। क्रोमा की के ऊपर आपको क्लिक करना है। जैसे क्लिक करेंगे तो कुछ इस तरह का फंक्शन ओपन हो रहा है। तो इसको, ये अभी डिसेबल है, इसको आपको इनेबल कर देना है। इनेबल करते ही कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। यहाँ पर आपका की कलर ग्रीन ही रहना चाहिए और शो मार्क्स के ऊपर आपको क्लिक करना है। इसके बाद में आपको करना क्या है, दो लेयर दिख रही है, एक अट्ठाईस परसेंट है, एक पचास परसेंट है। इन दोनों का काम क्या होता है, नीचे जो पचास परसेंट वाली है इसको देखो मैं आप बढ़ाऊंगा, मैंने इसको बढ़ा दिया है। इसको जैसे ही मैं बढ़ाऊंगा तो ये देखो ब्लैक हो गई है आपकी स्क्रीन। तो ये आप क्रोमा काटे तो ध्यान रहे कि आपका जो बैकग्राउंड है वो पूरा ब्लैक हो जाना चाहिए, जो अड़सठ परसेंट पे जाके ब्लैक हुआ है। और जो अट्ठाईस परसेंट है ये इसको मैं कम ज़्यादा करूँगा तो आपका ये सब्जेक्ट जो है ये हो रहा है, तो ये पूरा वाइट रहना चाहिए। तो बेस्ट आप क्रोमा की काट सकते हैं। ये इकतीस परसेंट पर आ गया है, मैंने इसको इतना रख दिया है। अब देखिए जैसे ही इसका कमाल, आप कहीं भी अपनी स्क्रीन पर क्लिक करेंगे नीचे लेयर के ऊपर, तो ये क्रोमा कट चुका है। इतनी आसान तरीका है क्रोमा काटने का और कितना शानदार क्रोमा कटा है ये मैं आपको दिखा रहा हूँ। देखो बहुत शानदार, जूम कर लीजिए आप, बहुत शानदार ही क्रोमा कटा है। इसको आप रोटेट भी कर सकते हैं, अपने अकॉर्डिंग सेट भी कर सकते हैं। आप देख पाएंगे कितना शानदार क्रोमा यहाँ पर कटा है और शानदार ही बैकग्राउंड मैंने लिया है। तो इस तरह से आप क्रोमा भी काट सकते हैं और वीडियो आप प्ले कर सकते हैं। यहाँ प्ले का बटन है, ये देखिए मैंने यहाँ से वीडियो प्ले कर दिया है। प्ले और पोज आप कर सकते हैं, ऑडियो ऐड कर सकते हैं। क्रोमा काटना मैंने बता दिया है। फिर भी कुछ मेरे से छूट गया है तो आप कमेंट बॉक्स में अपनी क्वेरी डाल दीजिएगा, वो मैं पर्टिकुलर यहाँ पर आपको बता दूंगा। एक नया वीडियो उसके ऊपर बना दूंगा कि कैसे आप काइनमास्टर के अंदर और बेहतरीन वीडियो बना सकते हैं। आप कुछ इफेक्ट डाउनलोड करना चाहते हैं, आप यूट्यूब की मदद से वहाँ से ले सकते हैं। OMG Factory एक चैनल है, उसका भी लिंक मैं मेंशन कर दूंगा, वहाँ से आपको कुछ बने बनाए वीडियोज़ आपको मिल जाएंगे। कई मेरे पास में क्वेरीज आती है कि आप सर न्यू चैनल के लिए आप बताइए कुछ, तो वहाँ से आपको काफ़ी इफेक्ट्स मिलेंगे जिससे आपको Video editing के अंदर मदद भी मिलने वाली है। तो और कुछ आप जानना चाहते हैं और कुछ टॉपिक मेरे से छूट गया है तो आप कमेंट बॉक्स में बताइएगा, मैं ज़रूर उसके ऊपर वीडियो बनाऊंगा और आपको एक अच्छी तरीके से Video editing और बताऊंगा। इस वीडियो के अंदर फिलहाल इतना ही। जय हिंद, जय भारत।